by calling students आजम में बरहे में अध्यान किटोंच के बारे में क्या गईएंड़दिए हाइड्स के चेंड़ हेटोंच क्या होते हैं है Num黩 के टोन है यह देखते हैं से डबल ओ सम्मू को कार्बोनील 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 का जाता है और जिन योगिकों में यह सम्मू पाय़ जाता है उन्हें हम कार्बोनील योगी कार्बोनील कमपाउंड्स करते हैं ठीक है जब कार्बोनील समू की दोनों मुक्त सम्यु जगता है जब कार्बोनील समू की दोनों मुक्त सम्यु जगता है से एक पर हाइड्रोजन परमानों जुड़ा हुआ हो तो LDH समू बनता है दोनों मुक्त से उज़े कताम में से एक पर हाइडरोजन जुड़ा हुआ हो तो क्या बनता है यह एक मुक्त से उज़े पर हाइडरोजन तो यह होता है LDH LDH ठीके जो एक सही होजी होता है यह एक सही होजी होने के कारण LDH समू कार्बन सरंगला के सीरे पर इस्तित होता है और C-H-O समू योगी क्या कलाते हैं? LDH इसके विपरीत केटोनों में कार्बोनिल समू की दोनों मुक्तसर्ण जिटाव पर कार्बन फरमानों से जूरी हुई होती है कि अधा केटोनेक समूं सदेव कार्बन सुनगला के मद्धे में इस्तित होते हैं यह कि यह सीड़क्व वों ओ लिकारभन दोनों मुक्त सविद्द पर कार्बन समूं जुड़े हुए अबोटे हैं और इसको करते हैं किटोन ठीक है तो एक मुक्त सायं जुता पर अगर हां जुड़ा हुआ है तो इसको करते हैं नाम करन के नाम करण की दो परचलीत विदियां है पर्ली विदी है ट्राइवल सिस्टम जिसको सामाने या रूड पदति करते हैं रूड पदति ठीक है इस पदति के अनुसार है अधार पर बनाते हैं हम जानते हैं कि अधार पर इनका नोमेंकलेचर किया जाता है उस अमल के नाम से इक अमल के इस्तान पर लगा दिया जाता है है किस तरह से कि हैंट को सी डबल ओ नहिए तो तो क्या बनता है तो इसका नुमेंकलेचर क्या होजा एक फॉर्मेड़ी हाइड है फॉर्मेड़ी हाइड जीसे क्या बनता है फॉर्मिक अमल है ठीक है तो यह सामने नाम पतति हो गए जैसे सी एच्छ देबल बॉन ओ इसके ऑक्सिडेशन से क्या बनता है है एक त्रीसी डेबल बॉन ओ ओ ओ एच एसे सीटी का हमला बनता है यह एसीटी अमला तो इसका नाम हो गया एक एसीटेल्दी हाइड ठीक है इस तरह से इसका एल्डाइड को नम कर लग नुमेंट्वेटर कर लेते हैं अब किटोन का नुमेंट्वेटर करते समय में डाय अलक और चीछ थ्रीसी कर्छिणी डाई एल्खिल के टोनी तो इसका नाम हो जाएगा डाय मेतिल दो मेतिल शमार्ण जुड़े होई हैं डाय मेतिल कीटोन ठीक है इसमें CH3, C double bond O, CH2, CH3 इसमें एथिल भी जुड़ा हुआ है और मेथिल, मेथिल भी जुड़ा हुआ है और एथिल भी जुड़ा हुआ है तो एथिल एल्फाबेटी के लिए में बस्ट ओर्डर है तो इसका नाम हो जाएगा एथिल, मेथिल, और कीटोन ठीक है तो ये रिल्फाबेटी के नामकरन की परचलीत वसामाने पदतिया थी ठीक है दूसरी पदति है आपकी दूसरी पदति है आयू-पी-ए-सी सिस्टम आयू-पी-ए-सी किस तरह से करते हैं इस पदति के अनुसार एलिफेटिक एल डी हाइडो का नामकरन करते समय इसके जनक एल केन जनक एल केन के नाम के अन्त में क्या लगा देते हैं सो फिक्स एल लगा दिया जाता है एल एको माइनस की कोटा के एल कर दिया जाता है तो उसका नाम हो जाता है लके एल के नाल ठीक देखते हैं HCHO ठीक यह इसका मेथें से बना हुआ है तो इसका नाम हो जाएगा मेथे ने क्या हो जाएगा मेथें रिद्द मेथें एल मेथें एल ठीके और इसका नाम CH3CCHO, इसका नाम हो जाएगा एथेनेल, ठीक है, चुंके LDI समूसा देवी स्रंगला के सिरे पर होता है, अता इसकी तिती पताने क्या हो सकता, नहीं पड़ती, कितोन का नाम करन करते समय, उसकी जनक LN, के अंत में, LNQE, को आटा कर क्या लगा दिया जाता है, ओन, एक उटा कर दो औन लगा दिया जाता है, कितोन का नोम 인ले तर के सिता हो, देखिए, CH3 C double bond O CH3 तीर कार्बन है तो प्रोपेन हो गए प्रोपेन एकोटा की क्या जोड़ दिया नोन प्रोपेनोन ओके CH3 CO CH2 CH3 यह हो गया आपर ब्यूटेनोन ब्यूटेनोन अब CH3 CH2 CO CH2 CH3 ठीक है अब इसमें CO की पोजिशन हम को देनी पड़ेगी तो 1 2 3 4 5 3 पे CO समूँ जुड़ा हुआ है तो लिखेंगे इसको 3 पेन्टे नोन CO समूँ कहां जुड़ा हुआ है 3 पर प्रोपेनोन और इसमें क्यों नहीं दिया हमने जो कि प्रोपेनोन ब्यूटेनोन में किटोनिक समूँ के लिए कोई दूसरी इस्तिती समभव नहीं है अब तर इसकी इस्तिती बताने क्या हो सकता नहीं होती कि इंटू पेन्टेनोन के लिए के लिए किटोनिक समें इस्थितिक बताना उसे होता है इसमी समाई दży इसमाई पारिव सीए स्थ के संवना इसमेरीज में s इस तुट चो यह गया ब्यूटेनल अब्यूटे नेल ठीक है दूसरा कमपांड है आपका चीछ थी च चीछ थी च्छ ओ चीछ थी टू मेधिल तू मेधिल प्रोपे नेल इनका मोलिकुलर फॉर्मला क्या है है सिएट फॉर है इसमें सीदी स्वरंकला है यह प्यूटेनल और इसमें दूसरी पोजिशन पर यह है वन पोजिशन टो पोजिशन ठीक पर तूसरी मिधायल जुड़ा हूँ है बड़ मोलिकुलर फॉर्मला यह है तो इसमें होगी चेन आइसो मिहरीज दूसरा है पोजिशन आइसो मरीज्म, इस्तती सम्मावए होता है के टोनों में इस्तती सम्मावए होता है एक विशिस प्रकार मेटा मेरीज्म पाया जाता है एक मेटा मेरीज्म पाया जाता है ओदान के लिए C5, H10, O अनुसुत से अगर तीन प्रकार के किटोन सम्माव है कौन कौन से किटोन सम्माव है CH3, CH2, CO, CH2, CH3 दूसरा है CH3, CO, CH2, CH2, CH3 तीसरा है CH3, CO, CH3, CH3, CH3 ठीक है अब इसमें नोमें क्लेचर हम करते हैं देखो नोमें क्लेचर करने का 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है इसका नाम क्या हो गया 3, 3 पे जड़ा होगा है तो 3 पेंटेनोन ठीक है इसका नोमें क्लेचर इधर से करेंगे 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है क्योंकि C, O, समू को मिनिमम नंबर मिलने चाहिए तो इधर से अगर करते हैं तो 1, 2, 3, 4 पोजिशन पर आता है करते हैं तो इसका नाम हो गया 2, 5, 9 अब इसमें नोमें क्लेचर इधर से करेंगे 1, 2, 3, 4 ठीक है 2, 3, 4 तीन पर क्या जड़ा होगा है मिथायल तो 3 मेथिल लिकेंगे पले 3 मेथिल और 2 चार कार्बन ने पेरेंट्स चेन में 2 ब्यूटेनोल नोम ठीक है यह तीन समाव वही है इसमें इस्तती पोजिशन पर जाती है समाव वहता क्योंकि इसमें सी हो समूट तीन स्री पोजिशन पर है इसमें 2 स्री पोजिशन पर है और इसमें जो है वह दूसरी पोजिशन पर ही है प्रण्ट इसमें जो साइड चेहन है वो डिप्रेंट होती है किरियात्मत समावे होता किरियात्मत समोवे होता LDR जाता केटोन दोनों का समाने सुत्र होता है CNH2NO और दोनों परस पर भी किरियात्मत समोवे होता है इनके तिरिक चक्र एलकलीन ऑक्साइडम एलकीन नोल का भी समाने सुत्र यही होता है और इनके साथ भी LDR किरियात्मत समोवे होता प्रदसीत करते हैं उदाण के लिए C386O के निम्न समावे होता है कौन कोन से CH3, CH2, CHO और यह होगा प्रोपेनल और यह CH3, CWO और CH3 होगा प्रोपेनल तोसा है CH3, CH, CH2O और यह होगा आपका प्रोपीलीन, प्रोपीलीन ओकसाइड और तोसा होगा आपका लास्ट, CH2, डबल बॉंड, CH, CH2O और यह अच्छ, एलील, एल्कोहल एलील, एल्कोहल, ओके तो यह सारे हैं जो किरियात्मक समू समावे भी होते हैं तो इनमें तीन प्रगार की समू समावेता पाए जाती है चेन आइसोमरीज, पोजिशन आइसोमरीज, यह पंक्सनल आइसोमरीज, अब किटोन और एल्डिहाइड है उनको बनाने की कौन-कौन सी विदिया हैं के बारे में चर्चा करते हैं मेथड़ और प्रिप्रेशन और एल्डिहाइड एंड किटोन्स ठीक है इनके बनाने की पर्तमविदी है एल्कौलो से प्रोम एल्कौहल्स एल्कौहल्स से किस तरह से बनाए जाता है एल्कौहलों के ओक्सिकरन द्वारा कार्बोनील योगी बनते हैं प्रात्मिक वन डिग्री एल्कौहल के ओक्सिकरन कराने पर एल्डिहाइड जबकि दिट्टे टू डिग्रेल कोल का उक्षिड राने से कीटोन प्राफ्थ होते हैं आर छी अच्टू ओएज इसका उक्षिडेशन खरवाएंगे तो LD हैड बनेगा आर छी अच्टू LD हैड प्लस H2O ये प्राफ्थ में वन डिग्रेल कोल है और इससे बनता है आपका LD हैड ठीक है आर आर सी एच ओएच इसका उक्षिकरन करवाएंगे तो आर आर सी डेवलो प्लस H2O टू डिग्रेल कोल है इसका उक्षिकरन से कीटोन बनेंगे ठीक है तो ये एलकोल से किस तरह से हम बना सकते हैं इसके बारे में अधिन किया ठीक है अब इसमें क्या है कि एक एलुमीनियम तर्तिक ब्यूटोकसाइड एलुमीनियम तर्तिक ब्यूटोकसाइड एक एसाफ विशिस्ट ओक्षिकारत पदार थे जो डिटेल को कीटोनों में ओक्षिकरत कर देता है दिते अलकोल को अभी करमक के साथ गरम करने पर उसमें किटोन मिला देते हैं देखिए यह अन्य प्रकार के भी क्रिया है ते लानू आर आर और सी अच्छ के लिए अपने ठीक है और यह आक्षी का रख लिया हमने और सी अच्छ तरीका ओल्टराइड सी ओ यह इसका ओल्टराइड एलुमेनियम ठीक है इसकी रियक्शन करवाएंगे तो आपके बंदा है आर आर सी अच्छ ओ त्री अलुमेनियम प्लस तील सी अच्छ तरीका ओल्टराइड और सी ओ एच ठीक है अब यह और आर आर च्छ ओ ओल्टराइड एल प्लस तील सी अच्छ त्री च्छ त्री सी डबल ओन ओ और यह बंजाएगा आपका तील आर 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 च्छ डबल ओन ओ प्लस च्छ तरी च्छ तरी च्छ ओ ओ ओ अलुमेनियम ठीक है तो यह बंड़ गया आपका कीटोन एक कीटोन का फोर्मेशन होता है ठीक है इस विशिष्ट आक्षी करान को जो यह आक्षी करान रियक्शन है इसको हम बोलते हैं ओपे ऑके नोर ओक्षी करान अभी के लिया ठीक है ओक्षी करान अभी के लिया इसको हम बोलते हैं इस विधि द्वारा प्रात्मेके अलकोलकका अख्षी करान के लिए एल्डियाड भी प्राप्त किए जा सकते हैं ओक्षिकरण की यह विदी विशेश कर संत्रफ दित्ते एल्पोल के लिए परियूद की जाते हैं क्योंकि इस अभी कर्म से केवल दित्ते एल्पोली समू कीटोनिक समू में परिवर्दित होता है द्युबंधि से प्रभावित न